हेलो दोस्तों, आज हम बना रहे हैं उड़द दाल से बहुत अच्छी रेसिपी, जिसे बनाने के लिए हमने एक कप उड़द दाल ली। अब इसे भिगो करके रख देंगे छः घंटा के लिए। जब उड़द दाल हमारी अच्छे से फूल जाएगी, उसके बाद इसे हम धो करके हमने अच्छे से दाल को धो लिया है। धोने के बाद अब इसका पानी निकाल देंगे। दाल को हम एक छन्नी में निकाल लेंगे। ये छिलके वाली दाल थी, अगर आपके पास धुली दाल हो तो उससे बनाएं। आज हम जो रेसिपी बना रहे हैं बहुत चटपटी, बहुत टेस्टी, खट्टी मीठी सी बनेगी। रोज़ वही खाना खाकर अगर आप बोर हो गए हैं तो एक साधारण सी दाल से आज हम बहुत अच्छी रेसिपी बनाएंगे। दाल को पूरा निकाल करके छन्नी में रख लेंगे। आज हम बना रहे हैं दही भल्ला, दही बड़े बना रहे हैं जो बहुत टेस्टी बनते हैं और बहुत सॉफ्ट बनेंगे। अब दाल को हम मिक्सी के जार में डाल लेंगे और इसे अच्छे से हम पीस लेंगे। इसका बिल्कुल फाइन पेस्ट बनाएंगे। अगर आपके पास बर्फ़ हो तो उसको डाल लें, इससे आपका मिक्सी का जार भी गर्म नहीं होगा, ना ख़राब होने का डर होगा और आपकी दाल भी अच्छे से पिस जाएगी। दाल में हमने डाली है दो मिर्ची, अदरक। अब हम पानी डाल लेंगे, इतना डाल लेंगे जिससे दाल हमारी अच्छे से पिस जाए, इसका पेस्ट बन जाए। ना ज़्यादा पतला बनाना है, ना ज़्यादा गाढ़ा। जब दाल का हमारी पेस्ट बन जाएगा उसके बाद हम दाल को एक बड़ी थाली में या बड़े से बाउल में निकाल लें। देखो, हमें कुछ ऐसा पेस्ट बनाना था। अगर आपकी दाल ख़राब हो जाए, मतलब ज़्यादा पानी हो जाए, तो उसमें आप आटा मिला सकते हैं। अब दाल में हम डालेंगे नमक, जीरा, थोड़ा सा डालेंगे हींग। अब इसे हम 10 से 12 मिनट तक अच्छे से हाथ से फेंटते रहेंगे। फेंटने से जो होगा कि दाल बिल्कुल हमारी फ्लॉपी सी, हवा सी भर जाएगी, बिल्कुल मक्खन जैसी हो जाएगी। जब आप बड़े बनाओगे तो ये अंदर नहीं डूबेंगे, तेल में नहीं डूबेंगे, ऊपर ही तैरते रहेंगे और बहुत सॉफ्ट बनेंगे, बिल्कुल बिल्कुल मुंह में घुल जाने वाले बड़े बनेंगे। हमने 10 से 12 मिनट तक दाल को फेंटा है। उसके बाद कढ़ाई में रखा है तेल, सरसों का तेल लिया है, आप कोई भी तेल ले सकते हैं। अब हमने हाथ से बड़े बनाए हैं। कितनी जल्दी बन रहे हैं, कितनी आसानी से। दाल बिल्कुल हमारी मक्खन की तरह हो गई है। हमें इन्हें ज़्यादा नहीं पकाना है, थोड़ा सा गोल्डन सा करना है। जब एक साइड सिक जाएंगे उसके बाद हम दूसरी साइड भी पलट करके इन्हें सेंक लेंगे। आप इन्हें चम्मच से भी बना सकते हैं।
कितने हमारे बड़े बिल्कुल फूले फूले लग ही नहीं रहा कि उड़द की दाल है। पलट पलट करके दोनों साइड अच्छे से सेंक लेंगे। ये बड़े बहुत सॉफ्ट बनते हैं। जैसे मेरे घर में बनते हैं हमेशा, मैं आज वैसे ही बना रही हूँ। जब हमारे दही भल्ला सिक जाएँगे उसके बाद हम एक प्लेट में निकाल लेंगे और दूसरी बार भी इन्हें तल लेंगे। कितने फूले फूले हमारे बड़े बने हैं। अब दूसरी बार भी हम तलेंगे बड़े। आज हम होली स्पेशल दही बड़ा बनाए हैं, क्योंकि हमारे घर में होली में हमेशा बनते हैं दही बड़े, इसलिए मैंने भी बनाए हैं। अब हमारे बड़े बनकर तैयार हो गए हैं। हमने एक थाली बनाई है। कितने ज़्यादा सॉफ्ट हैं देखो। हमारे पास चटनी पहले से बनी रखी है। अब लेंगे हम थोड़ा सा गुनगुना पानी, हल्का गर्म होना चाहिए। एक बर्तन में पानी रखेंगे, उसमें डालेंगे नमक, हींग डालेंगे एक चुटकी, हरा धनिया डालेंगे। जो हमने बड़े बनाए हैं इस पानी में डुबा देंगे। इससे हमारे बड़े और भी सॉफ्ट हो जाएंगे। जो भी एक्स्ट्रा तेल होगा वो भी निकल जाता है। ऊपर से ढक देंगे एक प्लेट, जिससे बड़े अच्छे से पानी में डूब जाएं।
दो मिनट के लिए हमने पानी में रखे थे। अब इन्हें हम निकाल लेंगे पानी से और इनका पूरा पानी निचोड़ देंगे। पानी के साथ साथ इसका तेल भी अच्छे से निकल जाता है। देखो कितने ज़्यादा सॉफ्ट हमारे बड़े हैं, दबाने से मिट रहे हैं। पूरा तेल पानी में ही निकल जाएगा। अब हम बड़े को पानी से निकाल लिया है। अब हमें जितने खाना है उतने हम सर्व करेंगे। आप बना करके बड़े फ्रिज में रख लीजिए। जब खाना हो आपको, जब दही के साथ मिलाएं, मसाले डालें, जितने खाना हो उतने में डाल लीजिए। हमने एक प्लेट ली है, उसमें रखे हैं बड़े, हरी चटनी, इमली की चटनी और दही लिया है। ये चटनी हमने पहले बना करके रख ली थी। डालेंगे दही। दही को हमने अच्छे से फेंट लिया था। जब आप ऐसे बड़े बनाएंगे तो बहुत टेस्टी, बहुत चटपटे बनते हैं, खट्टे मीठे बहुत अच्छे लगते हैं। एक बार तो आप भी ज़रूर ट्राई कीजिए। बिल्कुल मुंह में घुलने वाले बड़े बने हैं। अब हम चटनी के साथ इसे सजा देंगे। हरी चटनी, मीठी चटनी, दही। अब इसमें डालेंगे हम लाल मिर्च पाउडर, काला नमक, जीरा पाउडर और चाट मसाला, कुटी हुई लाल मिर्च, धनिया पत्ती। इसमें आप आलू भुजिया, हरी मिर्ची, प्याज जो भी आपको पसंद हो वो डाल लीजिए। बिल्कुल चाट की तरह बनते हैं ये बड़े। तो हमारे बड़े बनकर तैयार हैं, चटपटे, टेस्टी, सुपर सॉफ्ट बिल्कुल बड़े। देखो कितने ज़्यादा सॉफ्ट हैं, कितने आराम से निकल जाते हैं। आज मैंने अपने घर की रेसिपी शेयर की है, जो हमारी मम्मी दादी लोग बनाती थी, वैसे ही मैंने भी बनाया है।